Hello guys, welcome back to my channel Najukas home kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ No oil और No tadka वाला Baigan ka bharta. इसे बनाना काफ़ी आसान है। इसके लिए मैंने हरे बैगन का इस्तेमाल किया। आप चाहे तो काले बैगन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे पहले बैगन को अच्छे से धो के उन्हें पोंछ लेना है और बीच में से कट्स लगा लेना है। मैंने इसमें तीन कट्स लगाए हैं। आप चाहे तो दो कट्स या एक कट्स भी लगा सकते हो। कट लगाने के बाद इसके बीच में मैंने लहसुन भर लिया है। इसे भरना बहुत ही आसान है, इजीली ऐड हो जाता है। आप चाहे तो लहसुन को अलग से भी भून सकते हैं, बट मैं बैगन के साथ ही भून लेती हूँ। साथ ही में थोड़ा सा ऑयल लगा के बैगन को छन्नी रख, गैस पे छन्नी रख के भून लेंगे। आप चाहे तो बिना ऑयल लगा के भी बैगन को ऐसे ही भून सकते हो। ऑयल लगाने से क्या होता है ना कि बैगन थोड़ा जल्दी भून जाता है, बहुत ही हल्का हल्का, और ऊपर की लेयर निकल भी जाती है। तो इसमें ऑयल का कोई भी यूज़ नहीं है। बैगन को अच्छे से सॉफ्ट होने तक और पूरा पकने तक भून लीजिए और चेक करते रहिएगा, अलट पलट के भूनते रहिएगा। साथ ही में हम इसमें प्याज और टमाटर भी भून लेंगे। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से प्याज और टमाटर ले सकते हैं। किसी को प्याज कम खाना पसंद हो तो कम डालिए, ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा डालिए। प्याज का टेस्ट और टमाटर का टेस्ट बैगन के भरते में बहुत ही अच्छा लगता है। बैगन भुनने के बाद साथ ही में हम इसमें मिर्ची भी भून लेंगे। आप चाहे तो इसे कच्चा भी डाल सकते हैं, बट मैं इसको थोड़ा सा भून लेती हूँ। ये खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। भुनने के बाद इसका टेस्ट और अच्छा होता है। फिर सबको ठंडा होने के बाद इसके हम छिलके उतार लेंगे। याद रहे कि गरम गरम में इसके छिलके ना निकले। गरम गरम में अगर आप इसके छिलके निकालोगे तो आपके हाथ जल सकते हैं। और जो लहसुन हमने बैगन के बीच में भरा था उसे भी हम निकाल के साइड में रख देंगे। उसके बाद में हम प्याज लेंगे और उसे बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। प्याज, टमाटर, मिर्ची सभी को आपको बारीक बारीक चॉप कर लेना है। आप चाहे तो इसे मैश करके भी डाल सकते हो, बट मैश मैश करने से अच्छा है कि आप इसे चॉप करके डालिए और ये बहुत इजीली चॉप भी हो जाता है। आप देख सकते हैं वीडियो में कि ये कितने अच्छे से चॉप हो रहा है। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जो लहसुन हमने रखा था उसे हम हाथों से ही मैश कर लेंगे। बैगन को भी हम चेक कर लेंगे कि इसके बीच में कोई कीड़ा या बैगन खराब तो नहीं है। अगर वो खराब है तो आप उतना पार्ट निकाल के रख दीजिएगा। चेक करने के बाद आप बैगन को भी बारीक बारीक चॉप कर लीजिए। चाहे तो आप इसे मैश भी कर सकते हैं, बट मैं इसको चॉप और मैश दोनों भी करूँगी। उसके बाद में एक बाउल लेंगे और उसमें हम हमारा भुना हुआ पूरा बैगन इसमें डाल देंगे। साथ ही में हमने जो प्याज, टमाटर, मिर्ची, लहसुन को भून के रखा था उसे भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और ऐड करने के बाद में हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती और स्वादानुसार नमक डालेंगे।
और साथ ही में हम इसमें जीरा पाउडर और धनिया पाउडर भी ऐड कर लेंगे। इन्हें हमें आधा छोटी चम्मच ही लेना है। इन सबको डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से मिक्स करिए या हाथों से मिक्स करिए। मैं तो इसे हाथों से ही मिक्स करूँगी। हाथों से मिक्स करके ये सब जगह से मैं एक जगह से मिक्स हो जाता है और मैश भी हो जाता है। और मैंने ऊपर से थोड़ा सा प्याज के पत्ते डाले। अगर आपके पास नहीं हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है और बनाने में भी काफ़ी इजी है। आप एक बार ट्राई कीजिए और मुझे बताइए। साथ ही में लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।